बिहार विधानमंडल मानसून सत्र का प्रारंभ सोमवार यानी आज से होगा। शुक्रवार तक चलने वाले इस सत्र में पांच महत्वपूर्ण बैठक होगी। इस बैठक में सरकार अपनी उपलब्धियों को बताएगी तो वहीं विपक्ष सरकार की कमियों को जनता के सामने उजागर करेगी। इस लिहाजा ये मानसून सत्र काफी हंगामेदार होने के आसार जताए जा रहे हैं। दरअसल बिहार की राजनीति में इन दिनों मंत्री और सचिव विवाद के अलावा शिक्षक नियुक्ति और डोमिसाइल नीति को भी लेकर काफी बवाल मचा हुआ है। ऐसे में अब आज जब मानसून सत्र की कार्यवाही शुरू की जाएगी तो राज्य की मुख्य विपक्षी पार्टी भाजपा इसको लेकर सवाल करते हुए नजर आएगी। भाजपा ने यह भी ऐलान कर रखा है कि वो तेरह जुलाई को गांधी मैदान से पैदल विधानसभा मार्च करेगी। ऐसे में इस सत्र के हंगामेदार होने के पूरे आसार जताए जा रहे हैं। बताते चले आपको कि इस सत्र को लेकर बीजेपी का पहले से ही कहना है कि मानसून सत्र छोटा होने के कारण विपक्ष सरकार की नाकामियों के बारे में जनता को सही ढंग से कुछ मालूम नहीं हो पाएगा। सरकार ने अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए जानबूझ के सत्र को छोटा रखा है। ये सरकार राज्य के महत्वपूर्ण मुद्दों पर बातचीत नहीं करना चाहती है। मालूम हो कि राज्य की मुख्य विपक्षी पार्टी भाजपा इस मानसून सत्र में शिक्षक भर्ती नियमावली में बदलाव को लेकर सरकार के खिलाफ सवाल करेगी तो हंगामा होना तय माना जा रहा है। वहीं बीजेपी शिक्षकों और अभ्यर्थियों के समर्थन में तेरह जुलाई को विधानसभा तक मार्च करेगी। इससे पहले आज भी विधानसभा का घेराव करेगी। इसके अलावा शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर और एसीएस के के पाठक के बीच चल रहे विवाद का मुद्दा भी विधानसभा में गूंजेगा। इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में सीबीआई ने चार्जशीट दायर की है, जिसमें तेजस्वी का नाम आरोपी के तौर पर है। बीजेपी सदन में तेजस्वी यादव के खिलाफ इस्तीफे की मांग करेगी। इसके अलावा भागलपुर, खगड़िया, अगवानी पुल के ढहने के मामले में भी कार्रवाई को लेकर सदन में हंगामा मचना तय माना जा रहा है। इधर विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी ने कहा है कि मानसून सत्र छोटा किंतु महत्वपूर्ण है और माननीय सदस्यों के अधिकतम सवाल लिए जाएंगे तथा उन पर सरकार का जवाब होगा। मानसून सत्र की रणनीति बनाने को लेकर राजनीतिक दलों ने सोमवार को ही विधानमंडल दल की बैठक रखी है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं, हमने पूर्णिया में घर ले लिया है।
पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.